नमस्कार दोस्तों, नमस्कार भाइयों, मैं Vijendra Singh, RBS training and test centre, मोतीराम अड्डा, गोरखपुर। आप सभी भाइयों से निवेदन है, ईस्ट अफ्रीका, ईस्ट अफ्रीका आप लोग चेक कर सकते हैं। ईस्ट अफ्रीका का रिक्वायरमेंट बहुत बड़ा रिक्वायरमेंट आया Cv Selection का। ईस्ट अफ्रीका का रिक्वायरमेंट आया है, Cv Selection का रिक्वायरमेंट आया है। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि ईस्ट अफ्रीका वगैरह में क्या होता है कि डॉलर का सैलरी होता है और बहुत अच्छा इसमें सैलरी वगैरह उठता है। लेकिन इसमें अप्लाई करने से पहले वेजिटेरियन, शुद्ध शाकाहारी वाले भाई ही अप्लाई कर सकते हैं। जिन्हें शाकाहारी वाले भाई, खाना में शाकाहारी ही भाई चाहिए, इसका पहले ही कंपनी बता दिया है कि शुद्ध शाकाहारी वाले भाई ही अप्लाई करेंगे ईस्ट अफ्रीका में। एम्प्लॉयमेंट वीज़ा कंपनी आपको देगी। आठ घंटे की ड्यूटी है, आठ घंटा प्लस एक की ड्यूटी है और हफ्ते का छः दिन ड्यूटी है। ओनली हिंदू कैंडिडेट वेजिटेरियन, जिन्हें शुद्ध शाकाहारी भोजन पसंद है वही अप्लाई करेंगे। और कंपनी इसकी बहुत अच्छी कंपनी है, ईस्ट अफ्रीका की लार्जेस्ट कंपनी है। अब बहुत बड़ा रिक्वायरमेंट है। इसमें सैलरी 400 से लेकर साढ़े चार सौ डॉलर सैलरी है, ओवर टाइम है। खाना इसमें benefit other labour free food, खाना इसमें कंपनी का है, कंपनी खाना दे रही है, फ्री फूड है। साढ़े चार सौ, चार सौ से लेकर साढ़े चार सौ सैलरी है, आठ घंटा प्लस एक की ड्यूटी है नौ घंटे का, और खाना कंपनी दे रही है। एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। Shuttering carpenter, steel fixer, mason, wall painter, construction helper. Helper की सैलरी इसमें 300 से लेकर 350 है। 350 उन्हीं को सैलरी मिलेगा जो रिटर्नर होंगे, जो फ्रेशर होंगे उनको 300 यूएसडी डॉलर मिलेगा। यूएसडी डॉलर का एक यूएसडी का 83, तिरासी रुपया दाम होता है, जो कि अगर केवल हेल्पर में अप्लाई करेंगे तो उनकी सैलरी पच्चीस हजार रुपया, आठ घंटा का ड्यूटी का पच्चीस हजार सैलरी है, खाना कंपनी का है। ईस्ट अफ्रीका सर्विस चार्ज के नाम पे मैं आपको बता दूं पचासी हजार सर्विस चार्ज है। वीजा एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, प्रोसेसिंग टाइम साठ दिन आपको देना पड़ेगा, दो महीना प्रोसेसिंग टाइम है, नॉर्मल मेडिकल है, कोई एडवांस पेमेंट नहीं है, सर्विस चार्ज पचासी हजार है। ईसीआर ईसीएनआर दोनों अप्लाई कर सकते हैं ईस्ट अफ्रीका। और मैं एक जरूर निवेदन करूंगा कि हमारे दिए गए वीडियो पे पांच से छह मिनट का वीडियो होता है, जो भी आपको हेडिंग आपको लगे कि इस कंट्री में आप जाना चाहते हैं, इस कंट्री का रिक्वायरमेंट हमको सुनना है, तो पूरी वीडियो हमारा जरूर सुने, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत घातक होता है। इसलिए पूरी बातें जरूर सुने और पूरी बात सुन के ही ऑफिस पे आए, क्योंकि बहुत सारे वीडियो चलते हैं कि जो इंटरव्यू खत्म हो जाता है, बहुत सारे वीडियो है जो इंटरव्यू आने वाला है कोई कोई वीडियो का Cv Selection है, अभी ईस्ट अफ्रीका का Cv Selection है। Document original passport, white background photo, experience certificate होना बहुत जरूरी है, बायोडाटा होना बहुत जरूरी है। ईस्ट अफ्रीका में इंटरव्यू देने के लिए इंटरव्यू नहीं है, Cv Selection सोमवार को आपको ऑफिस पे आना है। कॉल नहीं कर सकते हैं क्योंकि फोन आपका पिक नहीं होगा, फोन रिसीव नहीं होगा, छुट्टी होने के नाते आपका फोन नहीं रिसीव होगा, इसलिए 13 नवंबर को ऑफिस पे आके इसका डॉक्यूमेंट जमा कर सकते हैं। ईस्ट अफ्रीका में जो डॉक्यूमेंट जमा करना चाहते हैं, डॉलर का पेमेंट है, डॉलर में सैलरी, ओवर टाइम वगैरह डॉलर में ही होता है, सैलरी आपका बहुत अच्छा उठता है। ईस्ट अफ्रीका का एम्प्लॉयमेंट वीजा है, Cv Selection का काम है, एम्प्लॉयमेंट वीजे का काम है। RBS training and test centre Motiram अड्डा गोरखपुर में। सबसे बड़ी बात है कि मैं आपको बता दूं कि ये अफ्रीका का काम है, काम बहुत अच्छा है, बड़ी कंपनी है, छोटी कंपनी नहीं है, बड़ी कंपनी है, तरीके से काम है, फ्री फूड भी दे रहा है, लेकिन शुद्ध वेजिटेरियन, शुद्ध वेजिटेरियन ही अप्लाई करेंगे। इसमें जो वेजिटेरियन, जो नॉनवेज हो खाते होंगे, नॉनवेज वाले भाई हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ओनली वेज वाले भाई ही अप्लाई कर सकते हैं, नॉनवेज भाइयों के लिए not allowed है। ईस्ट अफ्रीका का जो काम मैं लेकर आया हूं आपके बीच, क्योंकि कभी भी आप आएंगे, अगर हमारे ऑफिस स्टाफ से गलती हो जा रही है, कोई चीजें नहीं बता पा रहा है, तो आपसे निवेदन है कि शुद्ध शाकाहारी वाले भाई ही अप्लाई करेंगे। ड्यूटी आठ प्लस एक का है, हफ्ते का छह दिन की ड्यूटी है, और जो, जो सैलरी आपको बताई गई है वो आठ घंटे की सैलरी है। कंपनी की तरफ से खाना है, खाना कंपनी फ्री दे रही है। सर्विस चार्ज पचासी हजार है। ईसीआर ईसीएनआर, गल्फ रिटर्नर हो चाहे इंडियन एक्सपीरियंस हो, दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। Cv Selection का काम है, डॉक्यूमेंट आपका बढ़िया होना चाहिए, साफ सुथरा डॉक्यूमेंट होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट इसमें अप्लाई करेंगे सिलेक्शन होगा, क्योंकि बड़ा रिक्वायरमेंट है, हंड्रेड परसेंट है, सिलेक्शन का चांसेस है, आपका सिलेक्शन होगा। मैं सभी दोस्तों से निवेदन है कि ईस्ट अफ्रीका का एम्प्लॉयमेंट वीजे में अप्लाई करें। RBS training and test centre Motiram अड्डा गोरखपुर। हमारे यहाँ किसी भी देश के लिए कोई एडवांस पेमेंट नहीं है। मैं सभी दोस्तों से निवेदन करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में अप्लाई करें और किसी भी देश के लिए ना ही यहाँ पे फाइल चार्ज होता है, ना ही आप इंटरव्यू देते हैं, कोई चार्ज लोग हम लोग लेते हैं, सब आफ्टर वीजा पेमेंट है। लेकिन सर्विस चार्ज कृपया करके उसमें कम नहीं होगा। जो सर्विस चार्ज बताया जा रहा है महंगाई के दौर में बिल्कुल सर्विस चार्ज जायज है, गलत सर्विस चार्ज हम लोग नहीं लेके चलते हैं। और जैसे आप मंडी में जाते हैं तो कंपटीशन का दौर है, तो मेरे दोस्त यहाँ पे भी वही चीज चल रहा है, कंपटीशन। तो कृपया करके मैं सभी दोस्तों से निवेदन करूंगा, आपका अपना ऑफिस है, पुराना ऑफिस है, एक बार जरूर सेवा का मौका दें और हमारे गूगल प्ले स्टोर पे हमारा ऐप पे जाके ऐप जरूर डाउनलोड करें। सारा रिक्वायरमेंट आपको ऐप पे मिल जाएगा नोटिफिकेशन के द्वारा।
और हमारे यूट्यूब चैनल पे बने रहें, सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को, ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में ग्रुप में शेयर करें। RBS training and test centre Motiram Adda Gorakhpur में सभी भाइयों का मैं निवेदन करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंचे और टाइम से पहुंचे। Cv Selection का काम है ईस्ट अफ्रीका। ईस्ट अफ्रीका का भी वीडियो मैं चला रहा हूं। ईस्ट अफ्रीका में आप सोमवार को पासपोर्ट लाके जमा कर सकते हैं। सोमवार, मंगलवार, बुधवार में आप पासपोर्ट लाके जमा कर सकते हैं। Cv Selection का काम है, नॉर्मल मेडिकल करा के देना है, कोई एडवांस पेमेंट आपको नहीं देना है। सर्विस चार्ज पचासी हजार है, ticket visa immigration total include है। मेडिकल आपका अपना होता है, मेडिकल से आरबीएस ऑफिस का कोई लेना देना नहीं होता है। नमस्कार, जय माता दी।